Hello students of class 6. Your first chapter is when, where and how. कहाँ, कब, कहाँ और कैसे। कब, कहाँ और कैसे, ये आपका चैप्टर है। इसमें जैसा कि आप देख पा रहे हैं, तीन महिलाओं, महिलाएँ परिधानों में हैं। इसमें जो पहला परिधान है ये लगभग चार हजार वर्ष पहले हड़प्पा संस्कृति का है और जो दूसरा परिधान है वो अब से लगभग 150 इयर्स एगो एक फीमेल डॉक्टर का दृश्य है, पिक्चर है। और जो तीसरी पिक्चर है वो जैसा आप सभी लोग परिचित हैं, हमारे घरों में जो माताएं पहनती हैं वो ऐसे ही, ही सेम दिखाया गया है, क्योंकि ये जो प्रेजेंट टाइम है उसी को रिप्रेजेंट किया गया है। What is history? अब आपका क्वेश्चन है कि इतिहास क्या है। The word history is derived from the Greek word historia, meaning a narrative of vast events. तो जो हिस्ट्री शब्द है ये ग्रीक एक भाषा है, उसके हिस्टोरिया शब्द से लिया गया है, जिसका मतलब होता है अतीत की घटनाओं का अध्ययन, a narrative of past events. The people who study history are called historians. वे लोग जो इतिहास का अध्ययन करते हैं इतिहासकार कहलाते हैं। हिस्टोरियंस आर लाइक डिटेक्टिव. इतिहासकार गुप्तचरों की तरह कार्य करते हैं। Who use the remaining of the past as clue, जो अतीत के अवशेषों का उपयोग रहस्यों को, को उजागर करने के लिए करते हैं। Clues to unravel its many mysterious and stories. इसमें नीचे दिया गया है in focus pre history and history.
इतिहास के पहले का जो समय था और इतिहास। तो इतिहास में हम जानते हैं कि जो रिटन डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो हम लोग यूज़ करते हैं। इसमें ऊपर दिया गया है who use the remains of the past of the clues unravel in many mysterious and stories. Okay, तो इसमें जो इतिहास है वो जो रिटन रिकॉर्ड्स हैं वो तो हिस्ट्री होता है, और प्री हिस्ट्री वो होता है जिसमें हमारे पास कोई रिटन रिकॉर्ड नहीं होता है। वो या तो कहीं से हमें जैसे गुफाएँ हैं या पेड़ के जो तने होते हैं उनकी छालों पर जो लिखा होता है, या कोई मिट्टी की स्लेट होती है उस पर लिखे गए रिकॉर्ड्स होते हैं, या कोई चिन्ह बना होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं वो प्री हिस्ट्री के अंतर्गत आती हैं। इम्पोर्टेंस ऑफ स्टडीइंग हिस्ट्री, इतिहास को पढ़ने का महत्व। पीपल ऑफन आस्क, लोग प्राय पूछते हैं, why should we study history if it deals with things that happened long ago. कि हम इतिहास का अध्ययन क्यों करें जबकि इसमें ऐसी चीज़ें होती हैं जो बहुत पहले हो गई होती हैं। What does it have to do with us, अब इसका क्या करेंगे हम। There are many reasons why we should study history. इसके बहुत से कारण हैं जिसके लिए हमें इतिहास पढ़ना चाहिए। History shows us how things have changed over time. History हमें ये बताती है कि कैसे, कैसे समय के साथ चीज़ें बदल जाती हैं by relating the past to the present, और कैसे आपस में संबंध होता है पास्ट और प्रेजेंट का। History helps us understand the present. इतिहास हमें मदद करता है प्रेजेंट को समझने के लिए। History helps us understand how societies and communities. इतिहास हमें समाज के बारे में, समुदाय के बारे में समझने के काम भी आता है। Evolve and changed and how the society will live, और इसमें हम कैसे रहते हैं, इसका हमारे ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, ये सारी चीज़ें हिस्ट्री में हमें पता चलती हैं। It thus gives us a sense of identity, और ये हमें किसी चीज़ को प्रमाणित करने का सेंस भी देता है। It tells us who we are, ये हमें बताता है कि हम कौन हैं and where we come came from और हम कहाँ से आए हैं। The past holds many lessons for us learn from great achievements. जो अतीत का समय होता है वो हमें कई पाठ सिखाता है। ग्रेट अचीवमेंट्स, जो हमने कुछ अच्छी चीज़ें प्राप्त की होती हैं। Of the past inspire us the lives of leader, जैसे कि नेताओं के जीवन से, like Mahatma Gandhi, Martin Luther King Junior and Nelson Mandela. For instance teach us the values of equality, जो कि समानता को बताते हैं, ऑनेस्टी ईमानदारी को बताते हैं, एंड सेल्फ रेस्पेक्ट और आत्मसम्मान के बारे में बताते हैं। But human actions also led to horrified events, लेकिन मनुष्य के कार्यों ने भयंकर घटनाओं को भी उजागर किया है, जैसे कि वर्ल्ड्स वार, विश्व युद्ध, and the Holocaust in which millions of people died, जिसमें कि करोड़ों लोग मृत्यु को प्राप्त हुए। We need to know about those too, हम उनके बारे में भी जानते हैं, in order to avoid similar situation in the future, कि भविष्य में ऐसी घटनाएँ न हों। History also teach us about people from other culture, इतिहास हमें दूसरे संस्कृति के लोगों के बारे में भी बताती है। This gives us better understanding of the world we live, जो कि जिस संसार में हम रहते हैं उसके बारे में अच्छी समझ देता है। Thank you.